हेलो फ्रेंड्स सुनदी सकी में आप सभी का फिरसे स्वागत है मेरे फ्रिश क्लेनिंग वाले वीडियो में अपने देखा कि फ्रिश को हमें किस तरीके से क्लीन और और अर्गिनाईज रखना चाहिए आज हम देखेंगे कि प्रिश के दोर में लगी रबबर को हम किस सरी के क्लीन करें तो आएए देखते हैं प्रिश हमारा फूर्ड स्टोर है यहीं से खाना हम सबी के पिट में जाता है तो इसलिए इसका साफ होना कितना important है कभी हम से गुलाब जामून की चाशनी तो कभी दूद, दही, आदी समान ढूल जाता है और धीरे धीरे फ्रिज के रबर में गंदी की जमा होने लगती है तो आज इसी रबर को हम साफ करेंगे जिससे ब्लेक फंगस, कॉक रोज, आदी हमारे फ्रिज में एंटर ही न कर पाएं सबसे पहले हम सबी सामान को बहार निकाल कर फ्रिज के डोर को खाली कर लेंगे क्लीनिंग शुरू करने से पहले एक बात जरूर से मैं आपको बताना चाहूंगी कि कभी भी किसी शार्प ऑबजेक्ट जिससे चाकू, चामच, पेज का साधी में कपड़ा या पेपर लगा कर फ्रिज के डोर को क्लीन न करें क्योंकि इसे रबड के कटने या फटने का डर रहता है और अगर रबड में कट लग गया तो फ्रिज की कूलिंग बराबर नहीं होगी और सारी ठंडी अवा बहार निकल जाएगी अगर आप पहली बार रबड को बहार निकल कर क्लीन कर रही हैं तो मारकर से निशान जरूर लगा लें जिससे आप कन्फ्यूज नहीं होगी कि रबड को दुबारा से कैसे फिट करना है अब धीरे धीरे करके फ्रिज की रबड को हम बहार निकल लेंगे गर्म पानी में सर्फ या लिक्विड डिश वाशर डाल कर धीमे हातों से ब्रश की साइथा से हम रबड को क्लीन कर लेंगे अपना है जब हमारा रबड पुरी तरीके से सूख जाएगा तो निशान को ध्यान में रख कर रबड को हम फिर से फ्रिज में फिट कर देंगे अब आप जब भी अपना फ्रिज को लेंगी तो चम चम अधा फ्रिज आपका स्वागत करेगा मेरी इनी स्पेशल टिप्स से आप अभी के अभी परिवार को ब्लैक फंगस और कोरोना जैसी महामारियों से बचाएए और उनकी सुपर सेफटी के लिए आप अभी के अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए सुन रिसा की बेस्ट फ्रेंड अफ एवरी वोमेन थेंक यू